है एक है लो टू आज आज अज़न जो एक्टिविटी करने वाले वह है लाइफ स्किल्स मतलब हमारी लाइफ की क्या स्किल्स है तो हम फर्स्ट बंद पहली स्किल्स देखेंगे क्या है पहले है और गुणाइजेस्ट मतलब शिस्टम मतलब और गुणाइज करना चीजों को देखेंगे दिखाओ यह चीजे फैली हुई है तो देरे ने उठा दी और यह और गुणाइज कर दी ठीक है आप चेकुल एक करके दिखाएगी इसको और गुणाइज करो चेकुल यह खड़ाओ के करके दिखाओ वैज गड़ मतलब चीजों को उनकी जगा पर रखना नैक्स वन सेकंड लेखते हैं हम क्या है टाइम मैनेजमेंट टाइम मैनेजमेंट अपने समय को अपनी सुविधा अनुसार बाटना जैसे धैले बताएगा धैले टाइम मैनेजमेंट बताओ तो ये मैने क्या बताया धैरे टू ओ ग्लॉक लर्निंग लर्निंग श्लीपिंग क्या बताएगी टू ओ क्लॉक रनिंग या प्लेंग तीक है अब थार्ड बन देखेंगे क्लीनिंग साफ सफाई हमें अपने आसपास साफ सफाई कैसे अपने आसपास अपनी साफ सफाई कैसे करते हैं साफ सफाई पेस को वास करेंगे तो कैसे करेंगे या अपने नीट एंड की ड्रेस अप होके रहना है पेस को कॉम करना है या अब फोर्ट वन देखते हैं मेर प्रेफ पतलब जो भी खाना हम खा रहे हैं या हमारी ममा बना रहे हैं कि अगर ममा ने कुछ सामान बना रही हैं तो हम उसे लाकर दे सकते हैं थीक है अगर ममा ने खाना बना लिया तो हम उसे सर्फ कराने में हैल्फ पर सकते हैं तो देखते हैं क्या है effective communication जो तुम्हारी बाते होती है वो effective मतलब सामने वाले को अच्छे लगने चाहिए तो उनको अच्छे लगने के लिए अब कैसे करेंगे कैसे कर सकते हैं बताओ धर रहे अच्छे से good morning करना smile से बात करना say hello करना चेकुल है ना say hi यह हमारे effective communication में आता है then seven seven money management पैसे को सही से इस्तमाल करणा अब मैं आपको करके दिखाती हूँ मैं कुछ पूछती हूँ तो यह money management होता हमको सामान लेने जाते हैं जब हमें लगता है जितने rate का है हमें उतना ही पे करना चाहिए यह कोशिस करने चाहिए हम जितने का सामान है उतने तक बता सके हूँ यह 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 जैसे मैं बोलूंगी करना चाहिए आरे मुछ से पूछता है आते समय बुर्वानिं करना चाहिए क्याना चाहिए आप ऊटने jeszcze ले लोगितना चाहिए तने लास्ट वान बेसिक से अर्टाइस हमें अपने सुरक्सा खुद करने चाहिए क्या से कर सकते हैं तो यह हमारी कुछ लाइफ स्किल्स है जो हमारी लाइफ बहुत काम आती है थैंक यू